हाय एवरीवन, कैसे हैं सभी लोग। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी bcom पार्ट थर्ड मतलब कि थर्ड ईयर में है, उनका पेपर है information technology it is implication in business.
3, 2, 1, go.
आज हम बात करेंगे एग्जाम 2022 में आने वाले क्वेश्चन के बारे में। आने वाले क्वेश्चन है बेटा, आने वाले प्रश्न, ठीक है, 2022 में आने वाले प्रश्न है। इनके अलावा आपको कुछ और नहीं देखना है। लगभग ये जो क्वेश्चन संख्या बात की जाए वो 18 से 19 क्वेश्चन होंगे जो आपको याद करके 90% यहां से फंसेगा बेटा, 90% मतलब कह दूं कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। यहां से कुछ भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे, आप इन क्वेश्चनों को याद कर 90% लेके आएंगे। आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paperhacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और साथ में एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखा है जिसका नाम है, दूसरा जिसका चैनल है हमारा ही चैनल है और उसका नाम है bcom बाई Paperhacker, जिसमें हम bcom की ही वीडियो प्रोवाइड कराते हैं, bcom बाई Paperhacker, जिसमें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिसके छात्रों के Mcq क्वेश्चन आएंगे, मतलब कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन बनेंगे जिस भी यूनिवर्सिटी में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसी पेपर के अंतर्गत bcom का, तो उनके लिए हमने Mcq क्वेश्चनों की पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप लिंक पर जाकर टच कर सकते हैं, ठीक है। और वो लिंक आपको कहां मिलेगा बेटा, नोट्स, ऑल नोट्स देखो दिखाए, वहां से कर सकते हैं, या फिर आप हमारा bcom बाई Paperhacker पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप वहां भी आपको वो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Mcq क्वेश्चन के पीडीएफ का। और साथ ही साथ एप्लीकेशन भी हमने बना के Play Store पर पब्लिश कर दी है, आप Play Store से जाकर Paperhacker सर्च करेंगे Play Store पर, वहां सारे ऐप हमारे देख सकते हैं। आप जो भी आपको जिस सिलेबस से रिलेटेड है आप उस सिलेबस से रिलेटेड उस ऐप को डाउनलोड कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में चलो स्टार्टिंग करते हैं और देखते हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है यहां है, देखो यहां बोला गया है सूचना की तकनीकी, मतलब कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है। पहला क्वेश्चन यही बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट आ जाता है, सूचना तकनीकी मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्या होती है, उसका उपयोग कहां कहां होता है वो देखेंगे, और सूचना क्रांति क्या है, अब सूचना क्रांति क्या होती है वो हम देखेंगे और उसकी व्याख्या करेंगे, मतलब कि इंपॉर्टेंट है सूचना क्रांति के बारे में इंफॉर्मेशन, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, वो है बेतार। देखो बेतार और सैटेलाइट, देखो बेतार तथा सैटेलाइट जो कम्युनिकेशन होता है उसकी उपयोगिता, कम्युनिकेशन के बारे में और उसकी उपयोगिता कहां कहां की जाती है, यूज कहां दिया जाता है, उसका आपको वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर के कितने भाग होते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर के कितने भाग होते हैं, कितने पार्ट होते हैं, ये आप याद करेंगे। लॉजिक गेट क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। लॉजिक गेट क्या होता है, ट्रूथ जो टेबल सहित आपको उसका वर्णन करना है, ट्रूथ टेबल सहित आपको इसका वर्णन करना है। लॉजिक गेट क्या है, लॉजिक गेट किसे कहते हैं, ये परिभाषा आप याद करेंगे और ट्रूथ टेबल सहित आपको वर्णन करना है। बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, आप ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाटा। डाटा तथा सूचना से आप क्या समझते हैं, मतलब डाटा किसे कहते हैं, सूचना किसे कहते हैं, ये आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है डाटा जो हेचिंग होता है उसको समझाना है, तो डाटा हेचिंग क्या होता है उसको आप देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या होता है, जिसे एमएस वर्ड कहते हैं। में मेल, देखो कह रहा है मेल दर्ज सुविधा क्या होती है, किस प्रकार से हम मेल मर्ज कर सकते हैं, मतलब मेल को किस प्रकार से हम उसमें मर्ज करते हैं, मेल किस प्रकार से लिखते हैं, कैसे क्या लिखेंगे, उसकी सुविधा क्या क्या होती है वो आप देखेंगे दर्ज करने के लिए मेल को, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट द्वारा किस प्रकार से उसको टाइपिंग किया जाता है वो आप देखेंगे पूरे प्रोसेस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ड प्रोसेसिंग क्या है। वर्ड प्रोसेसिंग क्या है, डॉक्यूमेंट तैयार करने में, लेखन के बारे में, ठीक है, और फॉर्मेटिंग में तथा प्रिंटिंग में इसके उपयोग, उसका योगदान क्या रहा है और इसके उपयोग के बारे में आपको देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। वर्ड प्रोसेसिंग क्या है, डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करते हैं लेखन के बारे में और फॉर्मेटिंग में, फॉर्मेटिंग के बारे में, साथ ही साथ प्रिंटिंग के बारे में उनका योगदान क्या है वो आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा, जिसे कहते हैं ईडीआई। ईडीआई को हम इलेक्ट्रिक डाटा इंटरचेंज कहते हैं। इलेक्ट्रिक डाटा इंटरचेंज इसकी फुल फॉर्म होती है ईडीआई की। इससे क्या अभिप्राय है, मतलब इसकी परिभाषा को आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ईडीआई का व्यापार में सूचना की जो आवश्यकता होती है उनकी पूर्ति का योगदान किस प्रकार से रहा है वो आप देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेट क्या होता है, इंटरनेट क्या होता है, ठीक है, इसको देखेंगे। साथ ही साथ WW और वेबसाइट के बारे में लाभ और हानि क्या है, WW website के बारे में क्या लाभ है क्या हानि है वो आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है DNS क्या होता है, DNS उससे आप क्या समझते हैं, उसकी व्याख्या सहित आपको पूर्ण वर्णन करना है, ठीक है। DNS के बारे में अच्छी तरीके से आपको याद करना है, एक्सप्लेन करना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा सूचना प्रणाली नियंत्रण को समझाते हुए उसकी सूचना प्रणाली के लिए नियंत्रण और लेख परीक्षण की आवश्यकता होती है, उसके बारे में हम याद करेंगे, ठीक है बेटा। ये नेक्स्ट क्वेश्चन, जस्ट मोमेंट रुकेंगे, फोन आया।
तो देखो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। खेद है आपके लिए थोड़ा सा प्रतीक्षा करने के लिए, तो देखो यहां से ध्यान देंगे। अब ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक। उसके बाद में इसको समझेगा, सूचना प्रणाली के नियंत्रण को समझते हुए उसकी सूचना प्रणाली के लिए नियंत्रण और लेखा परीक्षण को आवश्यक है, वो आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। देखो इंटरनेट में प्रयोग आने वाली जो प्रोटोकॉल होती है, इंटरनेट में कौन सी प्रोटोकॉल क्या है यूज होती है इंटरनेट में, वो बताना है। और जो FTP होता है, ठीक है, नेट कह सकते हैं, टैलेंट FT और HTTP के बारे में आपको समझाना है क्या होता है इसके इंटरनेट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा टिक लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडियो टेलीफोन। रेडियो टेलीफोन क्या होता है उसको देखेंगे, और साथ ही साथ सूचना तकनीकी जिसे हम क्या कहते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोलते हैं, उसके जो बुक प्रिंटिंग है या फिर डॉक्यूमेंट तैयार करने के क्या यूज, किस प्रकार से यूज करते हैं सूचना तकनीकी को, वो क्वेश्चन पर याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में टिक लगाएंगे जिसे कहते हैं इलेक्ट्रिक उपकरण क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक उपकरण के बारे में। और डीपी, देखो EDP क्या होता है, EDP का उपयोग कहां कहां करते हैं वो आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे कहते हैं DVMS क्या होता है, उसका यूज कहां किया जाता है, डाटाबेस में कह सकते हैं मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, इसको आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। देखो यहां नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट क्या है और उसके जो कह सकते हैं अकाउंटिंग कह सकते हैं, फाइनेंस, अकाउंटिंग फाइनेंस वाला या फिर मार्केटिंग फाइनेंस है, उनका उपयोग कहां कहां किया जाता है, अकाउंटिंग फाइनेंस का और मार्केटिंग फाइनेंस का यूज कहां कहां होता है वो उसके बारे में हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईपी एड्रेस क्या होता है। ये सब हमारे वाईफाई जब इंटरनेट चलाते हैं उसमें आईपी एड्रेस के बारे में मांगता है, उसका यूज कैसे किया जाता है वो आप देखेंगे। जोखिम प्रबंध क्या होता है, पद्धति क्या होती है, उसको हम याद करेंगे। और लास्ट में बस अब यही क्वेश्चन कहेंगे कि जो आंतरिक व्यवस्था है उसके लेख प्रक्रिया के बारे में और उसके परीक्षण श्रेणी के बारे में हम याद करेंगे। साथ ही साथ लास्ट में एक मैंने ऊपर बता रखा था जिसे डिस्ट्रीब्यूटिंग कम्युनिटिंग कह सकते हैं, ठीक है, कम्युनिटिंग डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग के लाभ और उपयोग के बारे में, बस इतना आपको याद करना है, ठीक है बेटा। डिस्ट्रीब्यूटेड जो कम्युनिटिंग होते हैं उसके बारे में हम याद करेंगे और उसके बारे में यूज के बारे में देखेंगे। बस ये है 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इतने क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से याद कर लेना, इससे ज्यादा कुछ और याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी 2022 के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन में नेक्स्ट के हिसाब से आएंगे। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है और कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में आपको बता देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you for watching this video. Tata.